Unacademy. Let's crack it.
नमस्कार दोस्तों, pathfinder पर आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम Nidhi. दोस्तों, भारत और मालदीव्स के संबंधों को लेकर आजकल बहुत ज़्यादा चर्चा में चर्चा हो रही है। मालदीव्स की चाइना के प्रति नज़दीकियां जो हैं वो भी थोड़ा भारत को परेशान कर रही हैं। जिस तरह से इनके मिनिस्टर्स ने कुछ बयान दिए हैं against Prime Minister Modi and Indians in general, उसको भी लेकर काफ़ी ज़्यादा तनाव की स्थिति बनी हुई है। काफ़ी बड़ा विवाद यहाँ पर हो। इन सब के बीच में ये जो दोनों देश हैं यानी भारत और मालदीव्स, ये इन दोनों को ही एक दूसरे की आवश्यकता है। आज के सेशन में जानने का प्रयास करेंगे क्यों भारत और मालदीव्स एक दूसरे के लिए आवश्यक हैं और अगर ये जो तनाव है, जो ये विवाद है, ये बढ़ता है तो क्या-क्या दाव पर लगा। शुरुआत करते हैं with the news headline, India Maldives ties amid row, why the two countries need each other and what is at stake, क्या दाव पर लगा हुआ है। सो मालदीव्स पिछले कुछ समय से काफ़ी न्यूज़ में है और for all the wrong reasons I would say from past some time, जिसमें सबसे पहले जो नई सरकार है which is led by President Mohamed Muizzu, उन्होंने भारत को कहा कि आप विड्रॉ कर लीजिए अपने मिलिट्री पर्सनल्स को मालदीव से, पहली चीज़। उसके बाद उन्होंने चाइना को चुना अपनी पहली ओवरसीज विजिट के लिए ओवर इंडिया। इसके बाद ही मूव टू स्क्रैप एक बहुत इंपॉर्टेंट पैक्ट जिसमें वाटर सर्वे इन्वॉल्व था, हाइड्रोलॉजिकल सर्वे होता था, उसको इन्होंने ख़त्म कर दिया। इस तरह के बहुत सारी चीज़ें गई की गई हैं। और लेटेस्ट ट्रिगर जो आया है भारत और मालदीव्स के संबंधों में वो आया जिस तरह के अनडिप्लोमेटिक शब्दों का इस्तेमाल किया गया by the ministers of Muizzu cabinet against Prime Minister Modi in particular and Indians in general, ये काफ़ी ज़्यादा आपत्तिजनक था हम सभी के लिए। सो, इसके बाद यस, मालदीव्स ने कोशिश की डैमेज कंट्रोल करने की, जहां पर तीनों ही लीडर्स को सैक कर दिया गया जिन्होंने इस तरह के कमेंट्स या रिमार्क्स दिए थे। लेकिन भारत में अगर मैं बात करूँ तो इस समय बहुत बड़ा एक you know एक बॉयकॉट सिस्टम चल रहा है, बॉयकॉट मालदीव्स का एक एजेंडा चल रहा है, जहाँ पर जो टूरिस्ट डेस्टिनेशन है मालदीव्स उसको पूरा से बॉयकॉट करने की बात कर रहे हैं हम सभी लोग। और इसको बहुत ज़्यादा अप्रिसिएशन भी मिल रहा है क्योंकि हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी के लक्षद्वीप का जो फ़ोटोशूट था पूरा, उसके बाद से लक्षद्वीप एक you know destination की तरह देखने को मिल रहा है भारतीयों को अगेंस्ट मालदीव्स। मैं आपको बता दूं कि अगर पिछले साल की मैं बात करूं तो सबसे ज़्यादा जो टूरिस्ट थे मालदीव्स में, उन्होंने वो भारतीय थे जिन्होंने विजिट किया था। सबसे ज़्यादा भारतीय, नंबर टू पर रशियन, नंबर थ्री पर चाइनीज़ थे। ठीक है, अराउंड सत्रह लाख टूरिस्ट ने विजिट किया मालदीव्स को पिछले साल। इस सब के बीच में दिक्कतें कहाँ हैं और अगर ये जो मुद्दा है, जो विवाद है, बढ़ता है तो क्या मुश्किलें आ सकती हैं, इन सब चीज़ों के बारे में डिटेल में बात करेंगे। बट बिफोर मूविंग फॉरवर्ड, ये मेरा छोटा सा इंट्रोडक्शन है। This is my Telegram channel दोस्तों, जहाँ पर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं मेरी सभी क्लास की अपडेट शेड्यूल्स पीडीएफ्स के लिए। unacademy पर अनलॉक करने के लिए एक्सक्लूसिव कंटेंट आप यूज़ कर सकते हैं मेरा कोड एन डी लाइव टेन। साथ ही हमारे सब्सक्रिप्शंस के लिए भी आप इस कोड का इस्तेमाल कर सकते हैं to avail thirty five percent discount.
नीचे कमेंट सेक्शन में और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक काउंसलिंग फॉर्म मिलेगा, उस काउंसलिंग फॉर्म को आपको फिल करना है with my code N D live ten, that I also get to know about you and I can also help you in your preparation journey. Karol Bagh centres हमारे जो हैं, करोल बाग का जो सेंटर है वहाँ पर आपको तीन कोर्सेज फिलहाल मिल रहे हैं दो हज़ार पच्चीस छब्बीस के लिए। फ्लैट थर्टी फाइव परसेंट डिस्काउंट मिल रहा है N D live ten code use कर कर। साथ ही अगर आपको कोई भी डाउट या क्वेरी है तो आप इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं, सेंटर विजिट भी कर सकते हैं। मुखर्जी नगर सेंटर में भी हम ये दो तीन कोर्सेज लेकर आए हैं आपके दो हज़ार पच्चीस छब्बीस की तैयारी के लिए। Again N D live ten code आपको यूज़ करना है to avail thirty five percent discount on your courses. कोई भी क्वेरी के लिए, कोई भी जानकारी के लिए आप इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं, सेंटर विजिट भी कर सकते हैं। प्रयागराज यूपी में भी एक सेंटर हम स्टार्ट कर रहे हैं, स्टार्ट हो गया है, जहां पर ना केवल हम यूपीएससी फाउंडेशन जो सक्सेस प्रोग्राम है वो लेकर आए हैं प्लस सब्सक्रिप्शन के साथ, साथ ही यहाँ पर आपको क्रैश कोर्स मिल रहा है दो हज़ार चौबीस के लिए, और यूपी पीसीएस के जो एस्पिरेंट्स हैं उन लोग के लिए भी यहाँ पर एक फाउंडेशन सक्सेस प्रोग्राम हम लेकर आए हैं। क्योंकि इस सेंटर का ये पहले कोर्सेज होंगे तो यहाँ पर आपको फ्लैट फोर्टी परसेंट डिस्काउंट मिलेगा अगर आप सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो। कोड आपको यूज़ करना है एन डी लाइव टेन। यहाँ इस नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं अपनी किसी भी जानकारी के लिए, सिविल लाइंस में सेंटर को विजिट कर सकते हैं। साथ ही दिल्ली वाले जो एस्पिरेंट्स हैं वो भी निराश ना हो, दो हज़ार चौबीस की तैयारी में हम सब आपके साथ हैं और आप लेकर आए हैं सी सैट क्रैश कोर्स और फिल्म्स का जी एस क्रैश कोर्स आपके लिए, जो कि शुरू होने वाला है मंथ एंड से। अभी जाइए, एनरोल कीजिए, बहुत ही डिस्काउंटेड फीस पर आपको मिल रहा है। एन डी लाइव टेन आपको कोड यूज़ करना है और बेस्ट डिस्काउंट्स आपको मिल जाएंगे। सेंटर विजिट करना मत भूलिएगा, करोल बाग सेंटर पर आपको ये कोर्स मिलेगा। चलिए सबसे पहले जानते हैं कि स्टेक पर एक्चुअली क्या है। स्टेक पर है भारत और मालदीव्स के डिप्लोमेटिक और पॉलिटिकल रिलेशनशिप, जो कि बहुत मुश्किल से पिछले छः डेकेड्स में नहीं है। नाउ ब्रिटिश ने जब रिलिंक्विश किया था, मतलब छोड़ दिया था आइलैंड को नाइनटीन सिक्सटी फाइव में, तब से ही भारत ने मालदीव्स के साथ अपने डिप्लोमेटिक टाइज को स्टैब्लिश किया। Though there was no diplomatic mission in Male earlier, नहीं था उस समय वहाँ पर कुछ भी। और ये जो पूरा डिप्लोमेटिक जो टाइज थे या मिशन था, इसको इंडिया का जो हाई कमीशन है कोलंबो में उसके द्वारा रन किया जाता था टिल सेवन नाइनटीन सेवेंटी एट। लेकिन नाइनटीन एटी के बाद इंडिया का अपना एक एम्बेसडर, एम्बेसडरियल जो रिप्रेजेंटेटिव है वो अब यहाँ पर आइलैंड्स में हैं। ठीक है, तो बहुत मुश्किल से बने हुए टाइज हैं। और दो हज़ार आठ में जब डेमोक्रेटिक ट्रांजिशन हुआ मालदीव्स में, उसके बाद से भारत ने बहुत गहरे संबंध यहाँ पर बिल्ड किए हैं with all the relevant stakeholders, चाहे वो पॉलिटिशियंस हों, चाहे वो मिलिट्री के जो लोग हैं वो हों, बिजनेसमैन हों या सिविल सोसाइटी हो। सोसाइटी मतलब एक तरह से गवर्नमेंट चेंज होती रही, लेकिन भारत के संबंध जो इस तरह के अलग अलग लोगों से बने वो गहरे होते गए। ये सालों की एक तरह से कह सकते हैं, सालों लगे हैं इस रिलेशनशिप को बनाने में। भारत और मालदीव के बीच के जो संबंध है, जो काफ़ी स्ट्रैटेजिक और काफ़ी महत्वपूर्ण संबंध है। क्यों है स्ट्रैटेजिक, मैं आगे बताऊंगी आपको इसके बारे में भी। जहाँ पर नेटवर्किंग लगी है with the local population there. India को एक तरह से पहली डेस्टिनेशन चॉइस ऑफ चॉइस बनाया गया मालदीव्स के लिए, specially for education and medical reasons. तो अगर मालदीवियंस को एजुकेशन के क्षेत्र में या मेडिकल चीज़ों के लिए आना होता है तो सबसे पहले वो भारत की तरफ रुख करते हैं, ठीक है। तो ये सब स्टेक पर है ना। भारत को मालदीव्स की आवश्यकता क्यों है, पहले ये जानते हैं, फिर जानेंगे कि मालदीव्स को भारत की आवश्यकता क्यों। पहले भारत को क्यों आवश्यकता है। देखिए, जो लोकेशन है मालदीव्स की वो काफ़ी स्ट्रैटेजिक लोकेशन है in terms of maritime security. जहाँ पर मालदीव्स लोकेटेड है, हमसे केवल you know सत्तर नॉटिकल माइल्स मिनिकॉय, जो लक्षद्वीप के एक बड़े you know island में से है, और तीन सौ नॉटिकल माइल्स हमारे वेस्ट कोस्ट से, तो बहुत ज़्यादा दूरी पर नहीं है। साथ में इसकी जो लोकेशन है वो बहुत इंपॉर्टेंट लोकेशन है, क्योंकि ये जो कमर्शियल सी लेन्स हैं इसके थ्रू इनके रास्ते में है, ठीक है, जो कि इंडियन ओशन में रन कर रहे हैं, जो भी कमर्शियल रूट्स हैं, ठीक है। ये कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा स्ट्रैटेजी इंपॉर्टेंस बना देता है भारत के लिए। इसके अलावा मालदीव एक की एलिमेंट है भारत की मैरीटाइम सिक्योरिटी कैलकुलस में भी। जो सिक्योरिटी सिनेरियो है भारत की पूरी जो अपनी पेरिफेरी है इन दी इंडियन ओशन, वो कहीं ना कहीं लिंक्ड है जो मालदीव्स की जो स्ट्रेंथ है, मैरीटाइम स्ट्रेंथ है उससे, जिसकी वजह से, जिसके चलते भारत इनिशिएट करता है, इन्वेस्ट करता है मालदीव्स के डिफेंस में भी, सपोर्ट करता है इनकी सिक्योरिटी, जो मालदीव्स की जो सिक्योरिटी है उसमें भारत ने इन्वेस्ट किया है by training its defence forces. Estimates के अकॉर्डिंग सत्तर प्रतिशत तक जो मालदीव्स की डिफेंस ट्रेनिंग है वो भारत के द्वारा की गई है, चाहे वो मालदीव्स जाकर की गई हो या फिर भारत की जो एलीट मिलिट्री अकेडमीज है वहाँ पर मालदीव्स के जो डिफेंस पर्सनल है उनको बुलाकर की गई हो। तो सेवेंटी परसेंट जो ट्रेन फोर्सेज हैं मालदीव्स में फ़िलहाल भारत के द्वारा ट्रेंड हैं। इंडिया ने लगभग पंद्रह सौ Maldivian national defence force personnel को ट्रेन किया पिछले दस सालों में। इसके अलावा इंडियन नेवी ने एयरक्राफ्ट और चॉपर्स दिए हैं मालदीवियन डिफेंस फोर्सेस को ताकि वो एरियल सर्वे सर्वेलेंस रख सके, क्योंकि ये रीजन हमारे लिए भी बहुत महत्वपूर्ण है। ऑफकोर्स चाइना एक बहुत बड़ा रीज़न है इसके पीछे, क्यों अभी देखते हैं। साथ में भारत ने ट्रेन किए हैं पर्सनल्स ऑल्सो यहाँ पर कि कैसे वो वर्टिकली लैंड कर सकते हैं on the island, in the island sorry, ठीक है। इसके अलावा अभी कुछ समय पहले ही भारत चाह रहा था कि वो एक कोस्टल रडार सिस्टम भी सेटअप करे मालदीव्स में, ताकि एक आय रखी जा सके सभी एक्टिविटीज़ की इंडियन ओशन में, because of the location Maldives has. बहुत ही स्ट्रैटेजिक लोकेशन है यहाँ पर। क्यों? क्योंकि केवल भारत और मालदीव्स के संबंध ही ऐसे नहीं है, चाइना ने भी कोशिश की है पिछले पंद्रह सालों से इन संबंधों को सुधारने की। हमारे संबंध ज़रूर साठ साल तक, साठ साल पुराने, छः डिकेड्स पुराने, लेकिन पिछले पंद्रह साल से चाइना भी इस तरफ एंटर कर चुका है। तो मालदीव्स ने अपनी पहली एम्बेसी जो थी वो दो हज़ार नौ में शुरू की थी चाइना में। चाइना ने अपनी एम्बेसी दो हज़ार ग्यारह में रिसेंटली स्टार्ट की। लेकिन जिस तरह से इन्वेस्टमेंट किए जा रहे हैं प्रोजेक्ट्स में, स्पेशली जी जिनपिंग के कार्यकाल के समय पर, और जिस तरह से belt one belt belt and road initiative को पुश किया गया, कहीं ना कहीं मालदीव्स काफ़ी ज़्यादा कह सकते हैं प्रभावित हुआ है बाय द चाइनीज़, नए नए प्रोजेक्ट्स इन्वेस्टमेंट हो रहे हैं, है ना, इस वजह से। सो, भारत कहीं ना कहीं कंसर्न है at the expanding Chinese footprint here. ये भी हमारे लिए एक चिंता का विषय है, क्योंकि अगर आप लोकेशन देखें तो भारत, इधर पाकिस्तान, इधर चाइना और मालदीव्स और श्रीलंका में जिस तरह से घुसपैठ करने की कोशिश फिलहाल चाइना की है, अपने सेंटर्स को स्टैब्लिश करने की, अपने you know ports बनाने की, स्टैब्लिश करने की, ये सब तरीके हैं कहीं ना कहीं भारत को चारों तरफ से घेरने के। तो इसलिए भारत के लिए चिंता का विषय है ये ये सब भी। और अगर हम प्योरली स्ट्रैटेजिक पर्सपेक्टिव से देखें, स्ट्रैटेजिकली देखें, तो भारत को मालदीव्स चाहिए अपनी साइड पर to secure its maritime periphery, ना केवल अपनी मैरीटाइम पेरिफेरी को सिक्योर करने के लिए बल्कि इंडियन ओशन में एक नज़र रखने के लिए और साथ में चाइना का जो इन्फ्लुएंस है पूरे नेबरहुड में उसको चेक करने के लिए। We need Maldives on a side, ठीक है। तो ये तो है भारत को मालदीव्स क्यों चाहिए। अब एक नज़र मारते हैं कि मालदीव्स को भारत की आवश्यकता क्यों है। तो शुरुआत करते हैं with the daily needs. Bharat supply करता है मालदीव्स को हर दिन के जो एसेंशियल्स होते हैं ना, मतलब एनीथिंग एवरीथिंग पॉसिबल, जो एडिबल चीज़ें हैं, fruits, spices, vegetables, poultry, rice etcetera, except for sea food, क्योंकि of course it's an island, है ना, तो वो मालदीव्स के अपने आप में बहुत है। इसके अलावा भारत सप्लाई करता है medicine, not just the routine everyday medicine but the critical care and life saving drugs, ये भारत से जाती है मालदीव्स। इसके अलावा भारत सप्लाई करता है जो बेसिक आइटम्स होते हैं इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करने के मालदीव्स को, जैसे rocks, rock boulders, system, cement और basically anything one needs to build a house और ब्रिज और अ स्कूल और अ हॉस्पिटल। इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने में जो भी चाहिए होता है बेसिकली सब कुछ भारत से यहाँ जा रहा है, ठीक है, सब कुछ भारत एक्सपोर्ट कर रहा है। इसके अलावा एक सबसे मेजर मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल जो है मालदीव में, वो भी भारत के द्वारा बनाया गया है, which is a 300 bed Indira Gandhi memorial hospital. तो डिपेंडेंसी बहुत ज़्यादा है बेसिक नीड से लेके, एजुकेशन से लेके, इकोनॉमी से लेके, इंफ्रास्ट्रक्चर से लेके हर चीज़ में। एजुकेशन की बात करें तो भारत एजुकेशन प्रोवाइडर रहा है मालदीवियंस के लिए, क्योंकि देखिए मालदीव क्या, मालदीव्स क्या है, एक छोटी सी पॉपुलेशन है यहाँ पर, छोटा सा पॉपुलेशन बेस है और आइलैंड्स हैं, तो स्कैटर्ड है, स्प्रेड आउट है, आइसोलेटेड है, तो कोई मेजर एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस यहाँ पर नहीं है। तो हर साल मालदीवियन जो बच्चे हैं वो हमारे यहाँ आते हैं हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस में। इसके अलावा कुछ तो बोर्डिंग स्कूल्स में भी आते हैं, मतलब स्कूल एजुकेशन के लिए भी आते हैं, इसके लिए सरकार उनको स्कॉलरशिप्स भी देती है ताकि वो भारत आए। इकोनॉमिक डिपेंडेंस की अगर मैं बात करूँ तो भाई डिपेंडेंट है अधिकतर मोस्ट ऑफ द आइटम्स पे। तो इसीलिए जैसे कि हमने देखा अभी डेली यूज़ के आइटम्स हो या you know infrastructure development के लिए हो, सब चीज़ों पर, सब चीज़ों के लिए मालदीव डिपेंडेंट है। तो भारत जो है मालदीव के टॉप ट्रेडिंग पार्टनर्स में से है। अगर टोटल 50 करोड़ का ट्रेड हुआ है between India and Maldives in 2022, तो उसमें से 49 करोड़ हमने एक्सपोर्ट किया है मालदीव्स को। तो इस तरह की डिपेंडेंसी है भारत पर मालदीव्स की, ठीक है।
इंडिया मालदीव्स का सेकेंड लार्जेस्ट ट्रेड पार्टनर बना 2022 में। इसके अलावा during you know during Covid और ड्यूरिंग सुनामी, इस तरह की जब सिचुएशन होती है तो we are the first ones to help Maldives. हम सबसे पहले हेल्पिंग हैंड देते हैं, चाहे वो एक there was a you know water crisis in Maldives, then tsunami was there, Bharat ने अपना सपोर्ट हमेशा दिखाया है। सिक्योरिटी प्रोवाइडर है, ना केवल in the terms of crisis, security के टर्म में जब वहाँ पर एक कूप हुआ था, कूप अटेम्प्ट हुआ था 1988 में अगेंस्ट द प्रेसिडेंट अब्दुल गयूम, तो उस समय भारत ने अपने ट्रूप्स को भेजा था टू फाइट द कॉम्बेटेंट्स। भारत ने भेजा है कि चलिए लड़ाई मतलब इस, इस सिचुएशन को हैंडल करने के लिए। इसके अलावा इंडियन नेवी और मालदीवियन नेवी जो है वो जॉइंट एक्सरसाइजेस कंडक्ट करती है। इंडिया एसेट्स, इंडियन एसेट्स जो है वो हमेशा रेडीनेस में होते हैं in the vicinity to protect islands, island nation. हम हमेशा उनकी सुरक्षा के लिए उनकी विसिनिटी में होते हैं। तो basically both the nations they need each other. तो कहीं ना कहीं to end we can say कि देखिए दोनों को ही एक दूसरे की ज़रूरत है, काफ़ी कुछ स्टेक पे लगा हुआ है, तो मुझे लगता है दोनों ही लीडरशिप्स को साथ में बैठ के जो भी इश्यूज़ हैं उनको रिजॉल्व करना चाहिए, म्यूचुअली दूसरे की कंसर्न को देखना चाहिए, कोऑपरेट करना चाहिए on what matters most both sides. I am not saying कि Lakshadweep should be developed as an alternate tourism destination, but उसके अलावा भी बहुत कुछ है जो स्टेक पर है। It's not just the tourism spot जिसको अभी बहुत ज़्यादा हम हाईलाइट भी कर रहे हैं। टूरिस्ट स्पॉट येस, हमारे लोग बहुत जाते हैं वहाँ पर, एक ऑल्टरनेट टूरिस्ट स्पॉट हम डेवलप कर सकते हैं लक्षद्वीप में, which is the same you know area, उसी विसिनिटी में है, और अपने यहाँ के जो लोग हैं वो अपने यहाँ रहें, बहुत अच्छी बात है, हमारी इकोनॉमी को बूस्ट मिलेगा। लेकिन उसके अलावा बहुत कुछ है बियॉन्ड टूरिज्म जो स्टेक पर है यहाँ पर, among you know in between whatever the issues are. So this is about the relationships and what is at stake between the two countries. I hope आपको ये समझ में आया दोस्तों। चलिए, आईएएस ऑफिसर कैसे बन सकते हैं पहले अटेम्प्ट में, इसके लिए हम एक्सक्लूसिव फ्री वर्कशॉप आपके लिए लेकर आए हैं। 14 जनवरी को ये वर्कशॉप होने वाली है, 3 से 5 बजे 2 घंटे की वर्कशॉप होगी, जहाँ पे इंडिया के टॉप एजुकेटर्स आपको आपके डाउट्स को रिजॉल्व करेंगे, आपकी क्वेरीज को रिजॉल्व करेंगे, आपके जो भी कन्फ्यूजन्स होंगे उनको रिजॉल्व करेंगे। अगर आप अटेंड करना चाहते हैं करोल बाग सेंटर पर तो अभी जाकर एनरोल कर लीजिए। इस क्यूआर कोड को आपको स्कैन करना है रजिस्टर करने के लिए। इसके अलावा हमारे ऑफलाइन सेंटर्स पर आपको बहुत सारी बेनिफिट्स और फीचर्स भी मिल जाएंगे। That will be all from my side. I hope you like the session. Do not forget to like, share and subscribe to the channel and also hit the bell icon so that you get notifications about. Thank you so much. God bless.